If sum of the n terms of the two arithmetic progression are 2n plus 1 and 2n minus 1 ये ratio है तो find the ratio of the 10th term. तो सी हमें क्या गिवन है कि अगर हमारे पास में दो एपी है लेट्स से एस और एन एम तो हमें क्या दिखा हुआ है? सीरीज़ एस के भी एन टर्म्स का सम दिया हुआ है सीरीज़ एम के भी एस टर्म्स का सम दिया हुआ है, ठीक है? तो क्या बोल सकता हूँ मैं? जो पहली सीरीज़ होगी, उसके लिए क्या होगा? सम एन टर्म्स का एन बाय टू तो n by two into two a one plus n minus one into d one ये क्या होगा? पहले एन टर्म्स का सम। देन क्या होगा? फिर अपॉन में आएगा n by two into two times of a two plus n minus one into d two ठीक है? अब इसकी वैल्यू हमें क्या गिवन है? इसकी वैल्यू हमें गिवन है, ये है equal to two n plus one upon two n minus one ये हमने क्या करा है? सीरीज़ एम के भी क्या बोलते हैं? एन टर्म्स का सम लिखा है और सीरीज़ दूसरी जो हमारी लेट से पी है, उसके भी एन टर्म्स का हमने सम लिखा है, उसका ratio है ये, ठीक है? अब अब हमें क्या निकालना है? हमें वैल्यू निकालनी है टेंथ टर्म की। इट मीन्स टेंथ टर्म क्या होती है? पहले देखने की बात ये है। टेंथ टर्म होती है ए प्लस नाइन डी के इक्वल तो हमें नाइन कैसे मिल सकता है? सी एन बाई टू से एन बाई टू तो हम कट डाउन कर देते हैं, ठीक है? एन बाई टू से N by two cut down अब यहाँ पे टू ए है, यहाँ भी टू ए टू है तो यहाँ पे हमें टू ए भी रिमूव करके ए चाहिए होगा। तो इट मीन्स जब हम टू कॉमन लेंगे तो एन माइनस वन की वैल्यू क्या होनी चाहिए? टू टाइम्स होनी चाहिए जो हमें चाहिए उससे। तो मीन्स हमें n is equal to क्या पुट करना पड़ेगा यहाँ पे? If I put n is equal to nineteen n is equal to nineteen तो क्या जाएगा? ये जाएगा two a one plus nine n minus one की वैल्यू कितनी हो जाएगी? एटीन डी वन ठीक है? और अपॉन में क्या आएगा? अपॉन में आएगा two a two plus n minus one की वैल्यू क्या जाएगी? एटीन डी टू अब एन की वैल्यू अगर मैं 18 पुट करूँगा तो यहाँ पे क्या जाएगा? 19 into two is thirty eight thirty eight plus one is thirty nine और अपॉन में क्या जाएगा? 37 क्योंकि 19 into two thirty eight thirteen minus one is thirty seven now अब अगर मैं टू कॉमन ले लूँ तो यहाँ से क्या जाएगा? ये होगा a one plus nine d two common लेते ही a one plus nine d one और ये क्या जाएगा? A two plus nine d two अरे वैल्यू किससे इक्वल आ गई? It is equal to thirty nine by thirty seven और सिंप्लीफाई अगर मैं करूँगा तो ये क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है एम सीरीज़ का नाइन्थ टर्म तो ये क्या लिखा हुआ है? टी नाइन और ये क्या लिखा हुआ है? पी सीरीज़ का नाइन्थ टर्म तो इनडायरेक्टली ये हो गया T M nine upon T P nine और इसका ratio क्या आ गया? Thirty nine by thirty seven So this is the answer for this question. Tm9 by TP9 is equal to 39 by 37.